पिछले आठ दिनों से मोज़नों दार चड़ाओ की चलते आंध्री और तुफान के नाम से भी दहशत सीखोने लगी है दो मई को आए तुफान में अलवर जिले में करीब 11 लोगों की मौत हो गई थी और लगबग 2 दर्जन से जादा लोग घायल हो गए थे जिले में करीब 1500 से जादा बिजली के पोल और हजारों की संख्या में पेड धराशाई हो गए थे और चार दिन तक आम जन को एक बड़ी तरास्दी जहलने पड़ी जिसमें बिजली और पानी जैसी मूल भूत सुईधाओं के लिए परिशानी का सामना करना पड़ा वही मोसम विबाग वर परशासम ने साथ और आठ मैं को भी तुफान के आने की संभावना के जैस जिले में हाई अलर्ट किया था साथ और आठ तारीक को तो ऐसा कुछ ज़्यादा नजर नहीं आया लेकिन नो तारीक को शाम को पाँच वजे बाग मोसम ने फिर करवट ली NCR शेतरवे तेज हवाओं का दो रचानक शुरू हो गया जिसमें भिवाडी में तेज हवाओं के साथ मिट्टी के गुबार भी उठते हुए दिखे साथ ही अलवर शेहर में भी तेज हवाओं चलना शुरू हो गई इसे देखते हुए आम जन में फिर दहशत का माहल बन गया शाम शे बजे दुकानदारों ने अपनी दुकाने बंद कर अपने घर जाना ही बहतर समझा और अपनी दुकाने बंद करने लगे बाजारों में दुकानदार अपना समान समेटते हुए ने जराए वही ठेली पेटरी वालों ने भी अपने समान को बचाने के लिए व्यवस्ताय शुरू कर दी इस समय आसमान में गहरे बादल शाय हुए हैं और तेज हवाओं के साथ आंधी चल रही है ठेली पेटरी वाले दुकानदारों ने बताया कि पिछली बार भी उनका काफी नुकसान हो गया था इस बार वो इस समय पर घर पहुँचना चाते हैं देशा है कि फुपान तो आना है प्राकर्तिक आपना है हम लोगों ने पहाड नहीं छोड़े लेड़ नहीं छोड़े जो पहाड अमारे रिक्षा करते थे फुपानों से पहाड तोड़ दिये तो फुपान तो आनी है दुकान इसलिए भाग रहे हैं के दुकान बंद करके डर हैं दो तारिकों भी कितना नुक्तान हुआ है हम लोगों का अब लोगों के डर से जा रहे हैं के दुकान शट्र बंद कर रहे हैं अधी ज्यादा बद्यार बंद हो चुका है बंद हो चुका है बंद हो चुका है पोलित उता रिंका साप